पिछले लेसन्स में हमने कई चीजों से Metals के रिएक्शंस को देखा। अब चलिए एक स्पेसिफिक केस लेते हैं और वो है Metals का Non-metals के साथ रिएक्शन। ये देखने के लिए कि ये कैसे रिएक्ट करते हैं, हमें सिर्फ एक आसान कॉन्सेप्ट को जानने की जरूरत है। और ये फैक्ट है कि Metals स्वभाव में इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इनमें इलेक्ट्रॉन्स को खोने की और कैटायंस बनाने की क्षमता होती है। इसके विपरीत Non-metals स्वभाव में इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं और हमें लगता है कि आप शायद ये अनुमान लगा सकते हैं कि इसका क्या मतलब है। जी हाँ, इनमें इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने की और एनायंस बनाने की क्षमता होती है। साफ तौर पर यहां लेन देन की सिचुएशन है। Metals इलेक्ट्रॉन्स देना चाहते हैं और Non-metals इलेक्ट्रॉन्स लेना चाहते हैं। यहां एक रिएक्शन होना ही है। ये ऐसा है कि आप अपनी गाड़ी बेचना चाहते हैं और यहां कोई है जो आपकी सेकंड हैंड गाड़ी खरीदना चाहता है, तो ये लाजमी है कि यहां ट्रांजैक्शन होना ही है। चलिए इसे थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। यहां एक टेबल है कुछ एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। हम चाहते हैं कि आप वीडियो को पॉज करें और टेबल को अच्छे से देखें। हम चाहते हैं कि आप इन एलिमेंट्स के तीन कैटेगरीज के वैलेंस शेल्स में इलेक्ट्रॉन्स की मात्रा को नोटिस करें। अगर आप नोबल गैसेस की वैलेंस शेल को देखें तो आप देखेंगे कि वो पूरी तरह से भरी हुई है। ये एलिमेंट्स बहुत ही कम केमिकल एक्टिविटी दिखाते हैं। हर एलिमेंट में पूरी तरह से भरे वैलेंस शेल को प्राप्त करने की क्षमता होती है। अगर वैलेंस शेल पहले से ही भरा हुआ हो तो उसे भरी हुई वैलेंस शेल को प्राप्त करने की इच्छा नहीं होती। अब Metals के वैलेंस शेल को देखिए। एग्जाम्पल के लिए सोडियम के सबसे बाहरी शेल में सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है। ये क्या करना चाहेगा? ये अपने आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन से छुटकारा पाना चाहेगा और जैसे ही ये एम शेल के इलेक्ट्रॉन को खो देता है, एल शेल इसका आउटरमोस्ट शेल बन जाता है जिसके पास स्टेबल ऑक्टेट है। अब जब ये इलेक्ट्रॉन को खो देता है, यहां एक नेट पॉजिटिव चार्ज हो जाता है जो हमें सोडियम कैटायन Na+ देता है। क्या आप गेस कर सकते हैं क्यों? ये इसलिए क्योंकि न्यूक्लियस में फिर भी 11 प्रोटॉन्स होंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स की मात्रा 10 हो जाएगी, इसलिए यहां एक नेट पॉजिटिव चार्ज होती है। अब क्लोरीन को देखते हैं जो कि एक नॉन मेटल है। इसकी आउटरमोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इसे अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन प्राप्त करता है तो एटम का नेट नेगेटिव चार्ज हो जाएगा क्योंकि उसके न्यूक्लियस में 17 प्रोटॉन्स होंगे और K, L और M shells में 18 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। ये हमें क्लोराइड एनायन Cl- देता है। आप गेस कर सकते हैं कि हम यहां आपको क्या बताना चाहते हैं। जी हां, ये परफेक्ट होगा सोडियम और क्लोरीन को रिएक्ट करने के लिए। सोडियम द्वारा खोया गया इलेक्ट्रॉन क्लोरीन आसानी से ले सकता है। जैसे कि हम जानते हैं कि सोडियम और क्लोरीन आयंस ऑपोजिटली चार्ज्ड होते हैं और इसलिए ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और सोडियम क्लोराइड NaCl बनाने के लिए अट्रैक्शन के स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस इन्हें पकड़ कर रखती हैं।
कंपाउंड जो मेटल द्वारा नॉन मेटल को ट्रांसफर किए गए इलेक्ट्रॉन से बनते हैं उन्हें आयोनिक कंपाउंड्स या इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड्स कहा जाता है। इन कंपाउंड्स के बारे में ऐसा क्या खास है? क्या इनके पास कोई खास प्रॉपर्टीज होती हैं? जानने के लिए अगला लेसन जरूर देखें।